Bollywood के नवाब सैफ अली खान और amrita singh की लाडली बेटी बॉलीवुड एक्ट्रेस sara Ali Khan इन दिनों अपनी upcoming film Coolie number one को लेकर जमकर सुर्खियां बटोर रही हैं। दरअसल हाल ही में sara Ali Khan और varun dhawan की फिल्म कूली नंबर वन का ट्रेलर रिलीज हुआ है। इस ट्रेलर को देखने के बाद फैंस इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं। वहीं दूसरी ही ओर सारा और वरुण आलोचनाओं का सामना भी कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर सारा और वरुण को जमकर ट्रोल भी किया गया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि कूली नंबर वन फिल्म साल उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज हुई फिल्म कूली नंबर वन का रीमेक है। govinda और Karishma Kapoor starrer film Coolie number one की इस रीमेक फिल्म को लेकर फैंस काफी एक्साइटेड भी नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी ही ओर sara Ali Khan की तुलना karishma kapoor से की जा रही है। इस बीच sara Ali Khan ने हाल ही में एक स्टेटमेंट दिया था। वहीं अब इस फिल्म को लेकर sara Ali Khan ने एक और स्टेटमेंट दिया है। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में सारा से एक सवाल पूछा गया इस फिल्म को लेकर कि आखिरकार मूल फिल्म में क्या दिक्कत थी जो इस फिल्म का रीमेक बनाया गया है। इस पर सारा ने अपने इंटरव्यू में बात की है और इस फिल्म को लेकर अपनी राय प्रतिक्रिया भी रखी है। सारा कहती हुई नजर आई हैं कि मैं लोगों से अपील करूंगी कि वो इसे उतने ही ईमानदार भाव से देखें जिससे इसे बनाया गया है। फर्क होता है उसमें जो आप ट्विटर पर कहते हैं और जो एक एंटरटेनमेंट कॉमेडी फिल्म कहने की कोशिश करती है। यदि हर कोई पॉलिटिकली करेक्ट होने की कोशिश करेगा तो हमारी जिंदगियों में हंसने हंसाने की सारी भावनाएं खत्म हो जाएंगी। जाहिर तौर पर आप चीजों का गलत अर्थ नहीं निकाल सकते। govinda सर का करिश्मा को बेवकूफ बनाना और कहना कि वह एक कुली नहीं है, बहुत फनी है। और इस तरीके से sara Ali Khan ने ये स्टेटमेंट दिया है इस फिल्म को लेकर कि आखिरकार पहली फिल्म में क्या दिक्कत थी। वेल, देखा जाए तो sara Ali Khan ने पूरी कोशिश की है इस फिल्म के जरिए अपने दर्शकों को एंटरटेन करने के लिए। हमेशा ही फैंस सारा के दीवाने होते हुए नजर आते हैं। अब देखना दिलचस्प होने वाला है कि sara Ali Khan अब स्क्रीन पर क्या कमाल करके दिखाने वाली हैं। हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.